नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके ही चनल फार्मसी नोलज में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आम आदमी मोहला क्लिनिक में जो फार्मासिस्ट का एक्जाम हुआ था 16 मई 2022 को उसमें काफी सारे फार्मासिस्ट का सेलक्षन हुआ था लेकिन अभी तक उसमें से बहुत सारे श्टुडेंट का ज्यौइनिंग और डॉकुमेंट फेरिफिकेशन नहीं हुआ है ये अक्टूबर 2024 का ऑफिشियल मेल है जिसमें फार्मासिस्ट के ज्यौइनिंग और मेल आया है आप देख सकते हैं document verification and impanlement of pharmacist के लिए mail आया है आम आदि महला क्लिनिक में अब जो नया date आया है pharmacist के document verification और joining के लिए वो 16 October 2024 रहने वाला है 16 October 2024 यानि Wednesday के दिन pharmacist का document verification होगा और इसके साथ ही उनका joining भी क्या जाएगा अब बात यह करते हैं कि कौन-कौन से candidate और कितने rank तक के candidate का joining इस बार 16 October 2024 को होगा तो आप देख सकते हैं 16 मैं 2022 को यह exam हुआ था result जो आया था 28 जून 2022 को आया था अब हम बात करेंगे कि 16 October 2024 को 201 rank से लेकर 250 rank तक जिनका है यानि total 50 candidate का यहां पर document verification and joining होने वाला है आपको क्या करना है जब भी 16 October 2024 को आप जाते हो तो आपको सारे document verification के लिए अपना original document और photocopy दोनों ले जाना है अब बात करते हैं कि पहले तो इसका location है वो चेंज हो गया है अब document verification जो होगा वह इस address पर होगा state AAMC cell second floor आम आधी महलाक poly clinic बिंदापूर pocket 3 block D New Delhi pin code है 110059 पहले द्वारका में होता था इसका document verification पिछले मन्थ भी document verification और जो joining हुई थी वो द्वारका में हुई थी हड़ एक बार द्वारका में होते थी अब location change हो गया है अब location हो गया है state AAMC cell second floor आम आधी poly clinic बिंदापूर pocket 3 block D New Delhi 16 October 2024 को आपका document verification है 10 30 a.m. का यहां पर time रखा गया है आप अपना document लेकर original और photocopy सभी लेकर पहुंच जाए अब एक बार हम बात कर लेते हैं document discuss कर लेते हैं तो two photocopies ले जाना है और original भी ले जाना है इसके साथ ही क्या-क्या document है passport size photograph 10th का mark seat या कोई अगर आपके पास बर certificate है देन आधार कार्ड या water ID कार्ड इसके साथ ही डिप्लोमा या डिग्री अगर आपने भी फार्मा या डी फार्मा किया है तो उसके mark seat valid registration pharmacist certificate जो आपका DPC यानि दली फार्मेसी कॉंसिल से मिलता है वो ले जाना है medical fitness का certificate ले जाना है किसी भी government doctor या government hospital के doctor से बनवा कर medical fitness का certificate ले जाना है आपको PCC यानि police verification certificate भी ले जाना होता है जो कि आप online apply करके police verification करवा सकते हो इसके साथ ही cancelled check या copy और passbook ले जाना है और pen card अपना ले जाना है यह original format में और photocopy self-attested करके दोनों ले जाने होते हैं इसके साथ ही हम देखेंगे कि नोट यहां पर लिखा गया है कि दो chances मिलेंगे सभी candidate को आमाधी महला क्लिनिक में जॉइन करने का और document verification करने का 201 से 220 तक को पहले भी time मिला था इस वार फिर से last time मिल रहा है इनको 16 October 2024 को अगर वह इस पार भी नहीं कर सकते तो उनको future के लिए divided कर दिया जाएगा तो 16 October 2024 को आपका 201 से 250 जिनका लाश रैंक है वह अपना करा सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं 201 रैंक जो है Mr. निपून यादव का है 202 सल्मान एहमा, 203 सद्दाम हुसेन, 205 सोनू, 206 विनाई कुमार, 207 सत्यम ठाकूर, 210 Mr. आसीस कुमार, 214 तमना सैनी इसी तरह से नीचे स्क्रॉल टान करते हैं 28 मिसेस पुजा महता, 239 मिसेस पुनम मौर या, 232 विधी गौर, 233 Mr. अभनीज कुमार, इसी तरह से 244 Mr. राजू, 245 Mr. पिंकी, 247 Mr. राहुल कुमार वर्मार, 248 Mr. वसीफ रजा, 249 Mr. सिवम गर्ग, 250 Mr. महेश कुमार, यह टोटल 201 रेंक से लेकर, 250 रेंक जिनका है, उनको इस वार फिर से मौका दिया गया है, 16 अक्टूबर 2024 को, तो आप अपना document verification करवा सकते हो, डॉक्मेंट फेडिपिकेशन 16 अक्टूबर 2024 को करवा सकते हूं लोकेशन एक वार फिर से मैं में मेंसन कर देता हूं कि अब लोकेशन चेंज हो गया है अब जो लोकेशन नया रहने वाला है वो स्टेट AAMC सेल सकेंड फ्लोर आम आदें पॉली क्लिनिक बिंदापूर पॉकेट 3 ब्लोक D न्यू देली पिन कोड है 110059 टाइमिंग यह है आप देख सकते हो और अपना आम आदें महला क्लिनिक में एक चीज और बता दूँ कि फार्मासिस्ट क्यों नहीं जोईन करने हैं इस पर हमें बिल्कुल सोचना चाहिए क्योंकि जहां तक मैंने सुना है कि फार्मासिस्ट की सेलरी लेट आती है और दूसरा यह है कि कभी भी फार्मासिस्ट का फिक्स सेलरी नहीं हो पाया है इसलिए बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो मोहला क्लिनिक में जोईन करना नहीं चाहा रहे हैं थैंक्यू दोस्तों इसी तरह के फार्मसिस रिलेटेड वेकेंसी के लिए और फार्मसिस रिलेटड अपडेट्स के लिए हमारे यूटूब चैनल फार्मसी नौलेज से जुरे रहे और इस वीडियो को जदा सेयर करें